में और साथ में हम बात करेंगे कि आपके कितनी minimum eligibility criteria होना चाहिए फॉर्म को apply करने के लिए तो अपका हो सकता है first week of April में हो जाए क्योंकि अभी थोड़ा से session date हुआ है तो April में हो सकता है सब्सक्राइब करेंगे कि आपके कितनी minimum eligibility criteria होना चाहिए फॉर्म को apply करने के लिए यहां पर बताना चाहते हैं सबसे बड़ा डाउट यह होता है कि अगर हम 2022 में अपना एक्जाम देंगे तो क्या हम 2022 वाला फॉर्म फिलप कर सकते तो हांजी बिलकुल आप कर सकते हैं तो चलिए चुंड हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपके जितने भी डाउट होंगे एप्लिकेशन फॉर्म रिलीज होने से लेकर और आपको जो minimum eligibility अब थोड़ा से सैसे रेट हुआ है तो अप्रेल में हो सकता है या फिर जादा से जादा लेट होता है तो मई तक आपका फॉर्म आना निश्यून तो यहां पर आपको बता दिया है कि अगर आपका जो है अप्लिकेशन फॉर्म वह आचकता है फर्स्ट विक अप्रेल या फिर महीं अगर आपका अप्रेल में आता है तो महीं तक जाएगा और अगर आपका महीं में आते तो फाइली जून तक रहेगा लास तो यह चीज़ आपको द्यान रखना है कि आप सब बहुत ज़्याद क्लास थैंथ पास अट होने चाहिए या फिर पर्सिंग हो तब इस पर चल जाएगा और साथ में थर्टी पाइफ पर्जेंट आपको गेंड करने चाहिए किस किस में मैं आपको बताता हो मैं नहीं हो तो प्लिज स्द्राइब करना मत बूला क्योंकि इसके बाद नंबर सॉ मेरी बस्ट